दोस्तों, मैं अफजल और आप सभी को स्वागत करता हूं एक बार फिर आपके अपने YouTube channel APlus Realty पर। और आप आज मैं आपके लिए जो लेकर के आया हूं प्रोजेक्ट, ये Faizabad Road पे ऑन हाईवे का प्रोजेक्ट है, जहां पर कि आपको गेटेड टाउनशिप के अंदर Ready To Move मकान यहां पे अवेलेबल है। तो अगर आप Faizabad Road पे गेटेड टाउनशिप के अंदर Ready To Move मकान चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाली है। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और वीडियो के अंदर अगर आपको कोई भी डाउट हो तो जो मेरा नंबर उस पर आप हमसे कॉल कर सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे पीछे जो ये एलिवेशन आप देख रहे हैं, ये इस सोसाइटी का जो मकान बन रहा है उसका ये बहुत ही खूबसूरत एलिवेशन दिया जा रहा है। फ्रंट पे अगर आप देखेंगे तो ऊपर पूरा ग्लास वर्क का काम किया गया हुआ है। जितना जो ममटी है, ममटी पे भी अगर आप देखेंगे तो पूरा ग्लास वर्क का काम किया गया हुआ है। पे जो आपकी बालकनी है, बालकनी पे स्टील की रेलिंग और टफन ग्लास आपको यहाँ पे लगा करके दिया जा रहा है। और जो एलिवेशन फ्रंट पे आप देख रहे हैं तो ये आपका एक अच्छी हाइटेड गेट दिया गया है, लॉन हो गया, कार पार्किंग हो गया। इस तरीके से ये पूरा एलिवेशन कंप्लीट करके टू BHK का यहाँ पे मकान आपको मिल रहा है, Ready To Move मकान। अगर आप देखेंगे तो ये सारे मकान यहाँ पे लाइन से बने हुए हैं, फैमिली भी यहाँ पे शिफ्ट हो चुकी है और लगातार यहाँ पे मकान बनते जा रहे हैं, लोग लेते जा रहे हैं और लोग शिफ्ट भी होते जा रहे हैं। इस आप इधर भी अगर आप देखेंगे तो ये पूरा अगर आप देखिए तो इस तरीके से ये पूरे मकान सारे बने हुए हैं। यहाँ पे आपको जो मकान की जो स्टार्टिंग है इसके अंदर फेज़ वन, फेज़ टू आपके के दो फेजेस आते हैं और जो स्टार्टिंग Plot area है वो 1000 sqft Plot area का टू BHK है, जिसकी जो प्राइसिंग की अगर हम बात करते हैं तो 46 लाख से यहाँ पे स्टार्टिंग है। तो 46 लाख से लेकर के 55 लाख तक के यहाँ पे मकान आपको अवेलेबल। तो आप अपने किसी भी बजट के अंदर यहाँ पे मकान को प्लान कर सकते हैं। तो अब आइए चलते हैं हम मकान के अंदर और देखते हैं मकान अंदर से आपको किस तरीके से बन के मिलेगा। दोस्तों, जैसे कि जब हम अंदर इंटर करते हैं मकान से तो आपको ये एक अच्छी बड़ी साइज़ की पार्किंग मिलेगी। तो देखेंगे तो इस पार्किंग के अंदर अगर आपके पास कोई भी हैचबैक फाइव सीटर गाड़ी है तो वो आराम से इस पार्किंग इस पार्किंग के अंदर आप इजीली पार्क कर सकते हैं।
बगल में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे लॉन का स्पेस आ रहा है, एक अच्छा चौड़ा लॉन का स्पेस दिया गया हुआ है, जिसके अंदर की आपको बोरिंग का पानी का हो गया वो आपको मिल रहा है और प्लस आपका एक जो डायरेक्ट टंकी का पानी है वो भी आपको यहाँ पे मिल रही है। तो एक डायरेक्ट लाइन आपको मिल रही है और एक आपके जो वाटर टैंक है उससे भी आपको सप्लाई मिल रही है। अगर आपको वॉशिंग मशीन वगैरह यहाँ पे रखना है तो उसके लिए भी यहाँ पे आपको पॉइंट वगैरह वगैरह दिया गया हुआ है। यहाँ पे भी आपने स्विच सॉकेट लगा करके यहाँ पे भी वॉशिंग मशीन भी यहाँ पे अपनी आप रख सकते हैं। अगर आपके पास कोई एक्टिवा है या बाइक है तो वो भी आप यहाँ पे साइड में बहुत ही ईजिली अच्छा कंफर्टेबल स्पेस के साथ यहाँ पे पार्क कर सकते हैं। फ्रंट पे अगर आप देखेंगे तो ये पूरी खूबसूरत एक विंडो आपको दी जा रही है। जो, जो भी ग्लास है ये सब आपके रिफ्लेक्टर ग्लास दिए जा रहे हैं और ये आपके डबल पल्ले यहाँ पे आपको लगा करके दिए जा रहे हैं, चाहे विंडो है या अगर आप डोर भी देखेंगे तो डोर पर भी आपको ये डबल डोर लगा करके दिए जा रहे हैं। मॉस्किटो नेट के साथ आपको ये डोर लगा करके दिए जा रहे हैं। जब आप अंदर इंटर करते हैं तो दो एंट्री आती है, एक ड्राइंग रूम से आप एंट्री देख सकते हैं, प्लस एक आपकी जो लॉबी से आपकी एंट्री आती है, ये दो एंट्री यहाँ पे आपको मिलती है। अगर हम यहाँ पे ड्राइंग रूम से अगर चलते हैं अपने मकान के अंदर तो पहले तो आप ये आपका ड्राइंग रूम स्पेस आएगा। फ्रंट पे आपको एक अच्छे साइज़ का यहाँ पे डोर मिल रहा है और ये पूरा लेमिनेटेड डोर आपको मिल रहा है। और ऊपर अगर आप देखेंगे तो ये आपको वेंटिलेशन पर्पज़ से दो, दो पल्ले इसमें भी लगा लगा करके दिए गए हैं, गिलास और मॉस्किटो नेट के साथ आपको ये मिल रहा है। जब आप ड्राइंग रूम के अंदर आते हैं तो एक अच्छे साइज़ का, ये बड़े साइज़ का एक आपको रूम साइज़ यहाँ पे मिल रही है पूरी, जिसके अंदर की अगर आप फॉल सीलिंग देखेंगे तो बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन करी हुई फॉल सीलिंग आपको मिल रही है। और फ्रंट पे आपको यहाँ पे ये डबल डोर के साथ आपको यहाँ पे विंडो भी मिल रही है, जिसके अंदर की मॉस्किटो नेट भी आ रही है और प्लस आपका ग्लास का वर्क यहाँ पे आपको मिल रहा है। और ड्राइंग रूम की, की जो मेन फ्रंट वॉल आएगी इसके अंदर अगर आप देखेंगे तो ये टेक्सचर पेंट यहाँ पे आपको करके दिया जा रहा है। कलर आप अपने अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हैं। जिस मकान के अंदर अभी फिनिशिंग का काम स्टार्ट है उसके अंदर जिसमें पेंट नहीं हुआ है उसके अंदर अगर आप चाहेंगे तो जो टेक्सचर पेंट जो हम दे रहे हैं इसका जो कलर है ये भी आप अपने अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो पेंट वगैरह है ये लगभग ये सब भी चीज़ें भी आप अपने अकॉर्डिंग थोड़ा बहुत चेंजेस कर सकते हैं। इस ड्राइंग रूम के अंदर अगर जैसे कि अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको एलईडी टीवी वगैरह, अगर आपको यहाँ पे पैनल लगाना है बड़ी एलईडी टीवी वगैरह के लिए, उसके लिए भी स्विच और सॉकेट का यहाँ पे कंप्लीट इंस्टॉलेशन करके दिया गया हुआ है ताकि आपको अलग से कोई वायरिंग बाहर से ना करनी पड़े। जब हम इस ड्राइंग रूम से आगे बढ़ते हैं तो हमको यहाँ पे ड्राइंग रूम के साथ साथ डाइनिंग का स्पेस मिलता है, प्लस यहाँ पे एक ओपन मॉडुलर किचन आपको मिल रहा है। अगर आप देखेंगे तो ये खूबसूरत मॉडुलर किचन आ रहा है और ये एक बड़े स्पेस का यहाँ पे आप देखिए ये अच्छे साइज़ की स्पेस यहाँ पे दी गई है, लॉबी स्पेस, जिसके अंदर की आप अपनी डाइनिंग टेबल Four seater, six seater dining table आप यहाँ पे रख सकते हैं। किचन आपको जो मिल रहा है ये विद चिमनी मिल रहा है, सन फ्लेम की चिमनी यहाँ पे आपको लगा के दिया जा रहा है और ये सारे बॉक्सेस वगैरह कंप्लीट करके आपको यहाँ पे इस तरीके से मिल रहा है। बास अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो इस तरीके से स्टील की जो जो रैक है, ये सब रैक वगैरह आपकी स्टील की, ये सब प्रॉपर तरीके से आपको यहाँ पे लगा करके दिया जा रहा है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो जो स्टील की पूरी एक अच्छी क्वालिटी की स्टील की यहाँ पे बॉक्सेस दिए गए हुए हैं और ये मॉडुलर किचन पूरा कंप्लीट करके आपको यहाँ पे मिल रहा है। इसके यहाँ पे अगर आप स्लैब की बात करेंगे, किचन के अंदर आपको ये ग्रेनाइट मिल रहा है और ग्रेनाइट के साथ जो सिंक अगर आप देखेंगे तो बड़ी साइज़ की यहाँ पे आपको सिंक मिल रही है स्टील की। और जितने भी यहाँ पे फिटिंग्स अगर आप देखेंगे, ये सब आपकी सेरा कंपनी की सारी फिटिंग्स आ रही है। किचन के अंदर भी आपको आरओ का पॉइंट मिल रहा है, प्लस आपको बोरिंग का पानी का का पॉइंट मिल रहा है, प्लस आपको जो डायरेक्ट टंकी का पानी है उसका पॉइंट भी यहाँ पे मिल रहा है। तो यहाँ पे तीन पॉइंट आपको यहाँ पे करके दिया जा रहे हैं। यहाँ पे आरओ लगाना है उसके लिए भी स्विच सॉकेट दिया गया हुआ है। अगर आपको यहाँ पे मिक्सी लगाना है, आपको यहाँ पे चिमनी लगानी है, उसके पर्पज़ से भी यहाँ पे स्विच और सॉकेट करके कंप्लीट दिया गया है। फ्रंट पे आप देखेंगे तो चिमनी के साथ ये आपको जो आप चिमनी का पूरा पाइप डाल करके बाहर इसका वेंटिलेशन डाल दिया गया है और फ्रंट पे भी आपको यहाँ पे विंडो डाल के दिया जा रहा है, ताकि अगर विंडो से बाहर भी आप देख सकते हैं कि अगर अगर कोई विजिटर आया है तो मेन गेट से पे कौन आया है वो भी आप यहाँ से, अगर आप वर्किंग लेडी हैं तो यहाँ से वो अंदर से बाहर देख सकते हैं। इस मकान के अंदर जैसे कि ये एक हज़ार स्क्वायर फीट का ये मकान है, इसके अंदर दो रूम आता है, दो रूम के साथ दो बाथरूम आपको मिल रहा है। एक आपको ये कॉमन बाथरूम आ रहा है। अगर इस कॉमन बाथरूम का अगर आप देखेंगे तो इसके अंदर आपको ये पूरी सात फीट की ये पूरी टाइल्स कंप्लीट करके लगा के दिया जा रहा है। क्योंकि ये कॉमन बाथरूम है तो आगे आपको इंडियन सीट लगा के दिया जा रहा है। बीच में आपको ओटीएस का स्पेस आ रहा है कि इस रूम का जो ओटीएस है विंडो में भी वो ओटीएस काम कर सके और बाथरूम का जो भी ओटीएस है वो भी यहाँ पे कॉमन शेयर हो जाता है। यहाँ पे जो भी सीट वगैरह है आप सैनिटरी देखेंगे, ये सब सेरा कंपनी की सारी सैनिटरी की फिटिंग करी गई है। जितने भी टैप है, जितने भी फिटिंग्स है, ये सब सेरा कंपनी की आपको यहाँ पे मिल रही है। और फ्रंट पे यहाँ पे आपको ओटीएस का स्पेस है ताकि घर के अंदर की जो गर्माहट है, जो भी गर्मी है, वो ओटीएस के थ्रू बाहर जा सके। ये हमारा पहले आपका आ जाएगा मास्टर बेडरूम। इसके अंदर अगर आप देखेंगे तो एक बड़ा साइज़ का मास्टर बेडरूम दिया गया हुआ है। इस बेडरूम के अंदर भी आपको कंप्लीट फॉल सीलिंग मिल रही है और इसके साथ साथ अटैच बाथरूम आपको आ रहा है। जो अटैच बाथरूम अगर आप देखेंगे तो एक बड़े साइज़ का ये बाथरूम दिया गया है, जिसके अंदर टैप हो गया, शावर हो गया, इंडियन सीट हो गई, वॉश बेसिन हो गया, ये सब आपका सेरा कंपनी के सारे फिटिंग्स के साथ यहाँ पे आपको मिल रहा है। गीज़र का पॉइंट हो गया, ये सब कंप्लीट यहाँ पे मिल रहा है। रूम के अंदर भी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर भी आपको टीवी वगैरह लगाने के लिए स्विच और सॉकेट कंप्लीट करके दिया गया है। यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे तो ये पावर पॉइंट आपको एक एक्स्ट्रा पावर पॉइंट भी मिल रहा है। एसी का पॉइंट अगर आपको लगाना है, गीज़र लगाना है, उसके लिए भी यहाँ पे आपको मिनी एमसीबी लगा करके दिया जा रहा है। तो सारी सुविधाओं के साथ यहाँ पे आपको सारी चीज़ें मिल रही है।
इस रूम के अंदर वेंटिलेशन के लिए भी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको विंडो भी मिल रही है, प्लस ऊपर वेंटिलेटर मिल रहा है। डोर के ऊपर भी आपको यहाँ पे वेंटिलेटर डाल करके दिया जा रहा है। तो इस तरीके से वेंटिलेशन का भी प्रॉपर ध्यान यहाँ पे आपको दिया गया है। अब हम चलते हैं अपने सेकेंड रूम के अंदर। इस ये सेकेंड रूम है। इस बेडरूम के अंदर जब आप आते हैं तो इसके अंदर एक ग्रैंड साइज़ का ये बेडरूम दिया गया हुआ है, जिसके साथ आपको ये पूजा रूम आप यहाँ पे बना सकते हैं या फिर आप इसको स्टोर रूम भी कन्वर्ट कर सकते हैं। वो आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इस स्पेस को एडजस्ट कर सकते हैं। इस रूम के अंदर भी आपको प्रॉपर पूरी कंप्लीट फॉल सीलिंग मिल रही है। फॉल सीलिंग आपको पूरे मकान के अंदर करके दिया जा रहा है, ड्राइंग रूम स्पेस के अंदर, दोनों बेडरूम के अंदर। इस रूम के साथ आप देखेंगे तो यहाँ पे ओटीएस का स्पेस आपको मिल रहा है, जहाँ पर कि अगर आप पीछे भी वॉशिंग मशीन वगैरह रखना चाहें तो आप यहाँ पे वो भी रख सकते हैं, ताकि और यहाँ पर भी आपको सारे पॉइंट्स वगैरह कंप्लीट डाल करके दिए जा रहे हैं। इस रूम में भी वेंटिलेशन के लिए अगर आप देखेंगे तो ओटीएस का जैसे ये पूरा ऊपर जाल दिया गया हुआ है और यहाँ पर भी डोर के साथ यहाँ पे आपको विंडो मिल रही है वेंटिलेशन के लिए, तो डोर कम विंडो यहाँ पे आपको वेंटिलेशन पर्पज से दिया जा रहा है। अब हम चल रहे हैं फर्स्ट, फर्स्ट फ्लोर पे। जब हम ऊपर जाएंगे तो यहाँ पे जो रेलिंग मिल रही है स्टेयर्स पे, ये सब स्टील की रेलिंग आ रही है और जो पत्थर यहाँ पे लगे हुए हैं ये सब आपको ग्रेनाइट के पत्थर यहाँ पे आपको स्टेयर्स पे लगा करके दिए जा रहे हैं। जब हम ऊपर चलते हैं तो ऊपर भी आपको फ्रंट पे अगर आप देखेंगे तो ये पूरा अल्मोनियम वर्क के साथ ये ग्लास वर्क दिया गया हुआ है, ताकि प्रॉपर वेंटिलेशन और प्रॉपर जो लाइटिंग है वो मकान के अंदर प्रॉपर बनी रहे। और यहाँ पे कुछ स्टोरेज रखने के लिए भी यहाँ पे ये स्पेस दिया गया है स्टेयर्स पे कि अगर आपके पास जो डेड स्टोरेज है वो ऊपर आप डाल के छोड़ सकते हैं। जब हम ऊपर आएंगे तो फ्रंट पे आपको यहाँ दरवाज़ा दिखाई देगा, जो कि लोहे का पूरा दरवाज़ा है। सेफ्टी पर्पज़ से यहाँ पे लोहे का दरवाज़ा करके दिया जा रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे आप मान के चलिए कि 70 से 75 फैमिलीज ऑलरेडी यहाँ पे शिफ्ट हो चुकी है और पोजीशन इससे ज़्यादा दे दिया जा चुका है। और जो, जो फैमिलीज़ है वो अगले 1 से 2 महीने के अंदर यहाँ पे मान के चलिए कि 100 से 150 फैमिलीज़ यहाँ पे आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पे अगर आप ऐसी सोसाइटी चाह रहे हैं जहाँ पर कि आपको बसी हुई सोसाइटी हो, जहाँ पे फैमिलीज़ रह रही है, उस सोसाइटी के अंदर अगर आप प्लान कर रहे हैं तो ये सोसाइटी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी और बहुत ज़्यादा सूटेबल सोसाइटी है। मैंने बताया आपको कि इस सोसाइटी के अंदर आपको 40 फीट रोड भी मिल रही है, 30 फीट भी रोड, रोड मिल रही है। तो आप देख सकते हैं ये 40 फीट की रोड आ रही है। इस 40 फीट के रोड के ऊपर जो मकान बन रहे हैं 1000 स्क्वायर फीट के, तो यहाँ पे आपकी जो मकान आ रहे हैं ये 55 लाख रुपए के 1000 स्क्वायर फीट के टू बी एच के मकान आपको मिल रहे हैं। और इसी लोकेशन के अंदर यहाँ पे आपको पार्क भी मिल रहा है बन करके। तो अगर आप इस लोकेशन पे मकान चाह रहे हैं तो यहाँ पर भी आप मकान प्लान कर सकते हैं, यहाँ पर भी आप मकान ले सकते हैं। ये जो पूरी टाउनशिप है ये लगभग 350 से 400 मकान का का ये पूरा प्रोजेक्ट है।
आज की डेट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे लगभग लगभग मान के चलिए कि 200 मकान यहाँ पे बन के खड़े हैं, जिसके अंदर की लगभग 150-160 मकान यहाँ पे ऑलरेडी पूरी कंप्लीट तरीके से सोल्ड है और 75 से 80 फैमिलीज़ यहाँ पे ऑलरेडी शिफ्ट हो चुकी है। तो देर ना करें, अगर आप अपने मनपसंद मकान चाहते हैं कि आपको ईस्ट फेसिंग मिल जाए या आपको कॉर्नर का मकान मिल जाए या फिर आपको पार फेसिंग का मकान मिल जाए, तो आज अगर आप यहाँ पे मकान को प्लान करते हैं, बुक करते हैं, तो आपको आपके मन के अनुसार मकान यहाँ पे मिल सकता है। बाद में जब आप आएंगे तो रेट भी बढ़ चुका होगा और आपके अनुसार फिर आपको मकान मिलता भी नहीं है, आपको कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है। तो अभी अगर आप स्टार्टिंग में यहाँ पे मकान बुक कर लेते हैं तो आपको आपके मन के अनुसार यहाँ पे मकान आपको मिल सकता है। तो दोस्तों दोस्तों इस सोसाइटी के अंदर की अगर हम बात करते हैं तो आप देख सकते हैं इस सोसाइटी के अंदर ये सारे मकान हैं, जहाँ पर कि लगभग सेवेंटी फाइव फैमिलीज़, मतलब कि पचहत्तर फैमिलीज़ यहाँ पे ऑलरेडी शिफ्ट हो चुकी है। अगर आप देखेंगे सामने तो ये first row, second row, third row और इसके बाद भी अगर आप देखते जाएंगे फोर्थ रो, फिफ्थ रो, इस इन सब के अंदर फैमिली शिफ्ट हो चुकी है यहाँ पर। और यहाँ पे लगातार लोग शिफ्टिंग में लगे हुए हैं प्रोसेस के अंदर। तो मान के चलिए कि अगले एक से डेढ़ महीने के अंदर बीस पच्चीस फैमिलीज और एक्स्ट्रा यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगी, तो सौ डेढ़ सौ फैमिलीज यहाँ पे आपको दिवाली के अंदर अंदर यहाँ पे आपको दिखना स्टार्ट हो जाएगी। जैसे आप हाईवे से आएंगे वो चालीस फीट की आएगी और सोसाइटी के अंदर जब आप अंदर इंटर करते हैं तो ये रोड आपको जो मिल रही है ये पूरी तीस फीट की रोड मिल रही है। तो यहाँ पे आपको जो रोड मिल रही है वो चालीस फीट तीस फीट की रोड आपको मिल जाएगी। गेटेड सोसाइटी मिल रही है, कैमरा, गार्ड, सिक्योरिटी, ये सारी सुविधाओं के साथ यहाँ पे आपको सोसाइटी के अंदर मकान अवेलेबल है, बना हुआ मकान अवेलेबल है। तो अगर आप Faizabad Road पे बना हुए मकान के अंदर इंटरेस्टेड है और मेन रोड से नज़दीक में मकान के लिए इंटरेस्टेड है तो आप हमसे हमसे ज़रूर संपर्क करें। और जो नंबर है मेरा वो वीडियो की स्क्रीन पर भी मेंशन है और डिस्क्रिप्शन के अंदर भी आ रहा है, उस पर भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। यहाँ पे जो स्टार्टिंग है, जैसे मैंने बताया कि यहाँ पे जो स्टार्टिंग है मकान की वो थाउजेंड स्क्वायर फीट के मकान से स्टार्टिंग है, टू बी एच के मकान मिलेगा और इसकी स्टार्टिंग होगी प्राइस की फोर्टी सिक्स लाख रुपीज़ से। तो फोर्टी सिक्स से लेकर के यहाँ पे पचपन लाख तक के यहाँ पे मकान अवेलेबल है और आप अपने बजट के अकॉर्डिंग यहाँ पे चीज़ों को प्लान कर सकते हैं। लोन की जो सुविधा है वो आपको एल आई सी और आई सी आई सी आई बैंक से यहाँ पे लोन, पी एन बी है, पी एन बी हाउसिंग है, यहाँ से आपका जो है अप्रूव्ड है। तो इन जगहों से आपको ईजिली लोन की फैसिलिटी भी अवेलेबल है। लोन की अपनी टीम है, जब आप यहाँ मकान बुक करते हैं तो आपको लोन के लिए दौड़ना नहीं है, आपको सिर्फ बुकिंग करानी है और अपने पेपर्स देने हैं। लोन आपको हम पंद्रह से बीस दिन के अंदर करा करके रजिस्ट्री कंप्लीट करके आपको हैंडओवर कर देते हैं। तो दोस्तों देर ना करें, बहुत ही लिमिटेड मकान यहाँ पे बचे हुए हैं, तो जल्द से जल्द आप हमसे संपर्क करें, कांटेक्ट करें, ताकि हम आपको एक बेहतर प्रॉपर्टी लखनऊ सिटी के अंदर आपको दे सकें। तो अगर वीडियो आपको पसंद आई हो, वीडियो को लाइक ज़रूर कर लें, चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि जो ज़्यादा से ज़्यादा अपडेटेड वीडियो आप तक हर बार पहुंचती रहे। और मिलते हैं बहुत जल्द इसी सोसाइटी पे विजिट करते हुए या फिर किसी दूसरे वीडियो पे स्क्रॉल करते हुए। तब तक आप अपना और अपनी फैमिली का ध्यान रखें। Thank you, take care, bye bye.